नाइड मैच इस दिल्चस्प होते हैं एक बड़िया मैच देखने मिल सकता है आज ग्रीन पेच रखा गया है आज के मैच के लिए शुरुवाती ओवर्स काफी निर्डायक साबित हो सकते हैं बल्ले बाजों को तक्नीक की आज एक अच्छी इमतहान होगी लटक्स सब का स्वागत है इस खूप सूरग मैदान में टॉस के लिए यहाँ पर मौझूद है दोनों टीम के कप्तान और मैच रेफरी कैप्टन ने टॉस जीता और पहले गिनबाजी करने का निर्ण लिया आज के मैच के लिए इन खिलाडियों को चुना गया है नई गेन के साथ दोनों अमपायर पिछ की तरफ बढ़ते हुए चलिए इस पारी की शुरुवात करते हैं फील्डर्स अपनी जंगार ले चुके हैं दो प्रतिबाशाली सलामी बल्लेबाज मैदान पर आ चुके हैं तेज गेनबाज को आकरमन में लाया गया है करते हैं जिसका था इंतजार वो घड़ी आ गई इनिंग की पहली गेंद उम्डा टाइमिंग पूरे विश्वास के साथ खेला है ये शॉट शांदार चौका बल्लेबाज अपने इसी बेखौफ अंदास के लिए जाने जाते हैं बड़िया प्लेस्मेंट स्कोर बोर्ड में कुछ और रंज जोडने का मौका गैप में खेला और एक रंज चुरा लिया दिल्चस्प होगा ये जानना कि अगली गेंद कहां डालने की कोशिश करेंगे गेंद बाज एक रंज लेने में सफल हो गए दोनों ही खेलारी रंजों की एहमियत को बहुत भली भाती समझता है ये बल्लेबास कोई फील्डर मौजूद नहीं है वहाँ पे कुछ और रंस मिलेंगे आकरमक फील्ड प्लेस्मेंट स्लिप्स लगाई है विगिट्स की तलाश में लग रहे हैं गेंद बाज जल्दी से एक रंड कंप्लीट किया इन दोनों ने झाल कर दोनों ये झाल कि बनदी से टको अविग्स्वाँ अबबेगान कर दोनों वोगाँ धिष्शने गड़ीं है उन दोनों अव्को भींट तोनों प्लाव वे हैं इन दोनों में विव्कों प्लाव प्लाव मेंउड़ चीटा की रफ्तार और बास की नजर है इनकी सीधा स्टम्स पे निशाना साधा सोच बढ़िया थी पर टाइमिंग नहीं बढ़िया गेम अवेडनेस बैक अप के लिए गए और अपनी टीम के कम से कम चार बहुमूले रन बचाए बढ़िया तरीके से खेला गया है ये शाट चार रन मिलेंगे बल्लेवास को थोड़ी चतुराई के साथ अपने स्टोक्स खेलने चाहिए गैप में खेला और एक रन चुरा लिया दमदार स्टोक्स फील्डर गेन तक पहुशने में नाकामिया चार रन बल्लेवास अपने इसी बेखौफ अंदास के लिए जाने जाते हैं स्पिनर पे भरोसा जताया है कप्तान ने अब देखते हैं कितने असरदार साबित होते हैं ये इन परस्थितियों में अब राउंद विकेट से गेन बाजी करेंगे गेन बाज खूबसूरा छेरन अरे शौट की खूबसूरती लबजों में बयान नहीं हो सकती माचिस तो वैसे ही बन नाम है आग तो इस बल्लेवास ने लगा रखी है चतुराई के साथ खेला इस शौट खेलने के लिए मैदान का सबसे छोटा हिस्सा चुना गैप में खेला और एक रन चुरा लिया बढ़िया गेम सेंस जल्दी बैक अप में गए और बल्लेवास को अतरिक रन लेने से रोका एक रन लेने में सफल हो गए दोनों ही खिलारी बल्लेवास और गेनबास दोनों के लिए ये विकेट अनकूल लग रही है खुबसूरत गेन मिल गई विकेट शेतुराई से फसाया बल्लेवास को बड़ी सफलता पूरी ठीम उत्साहित होगी इस विकेट से उमीद है इस विकेट से रनों की गती काबू करने में सफल हो जाएगा गेनबास जल्दी से एक रन कंप्लीट किया इन दोनों ने तेज गेनबास वापस अटैक में आते हुए पुजीशन पर फीडलर रखता है शायद असान सिंगल रोकना चाहते हैं गेनबास गैप में खेला और एक रन चुरा लिया इन परस्थितियों में एक धीमी गती की गेनज जरूर आजमाना चाहे का गेनबास एक रन लेने में सफल हो गए दोनों ही खिला रही ये स्टम्स के करीब से गई है बहुत बढ़िया थ्रोथा फिल्डर का जल्दी से एक रन कंप्लीट किया इन दोनों ने तेज दोन लगाई और एक रन अपने खाते में जोड़ लिया दोन अपिल्डा से मारा था इस शॉट को इन्होंने निश्य तोर पे ये गेंज सीधा बाहर ही जाएगी उम्दा स्ट्रोक बढ़िया टाइमिंग गेंज सीधा सीमा रेखा के बाहर खेल दिया है गैप में दूसरा रंच चुराने की कोशिश कर रहे है गैप में खेला और एक रंच चुरा लिया एक रंच लेने में सफल हो गए दोनों ही खिलाड़ी आकरमक फील्ड प्लेस्मेंट स्लिप्स लगाई है विकेट्स की तलाश में लग रहे हैं गेंबाज काफी अच्छा शॉट खेला है दो रन आसानी से मिल सकते हैं बड़े शॉट की कोशिश लेकिन गेंज सीधा फील्डर के हाथों में मायूस होंगे बलेबाज अपने आप से पविलियन का लंबा रस्ता तैय करना पड़ेगा खुश होगा गेंबाज पिछली गेंबाज पर बड़ी सफलता हाथ लगी है करक्ट शॉट मिलेंगे छे रन पहली पड़ लिया था गेंबाज पहुंचा दिया तारा मंदल में गुड शॉट बैट्समिन का हाथ में विश्वास ये शॉट से जरूर बढ़ेगा तेज गेंबाज अटैक में आते हुए दर्शकों ने इस मैच में जान डाल दी है अपनी टीम का पूरी उर्जा के साथ सहियोग कर रहे है जबदस्त क्या बढ़िया थ्रो थोड़ आसा स्टम्स के उपर से निकल गई डारेक्ट भी हो सकता था गैप में खेला और एक रंग चुरा लिया ये स्टम्स के करीब से गई है बहुत बढ़िया थ्रो था फिल्डर का एक रं लेने में सफल हो गए दोनों ही खिलारी दिल्चस्प होगा ये जानना कि अगली गेंद कहां डालने की कोशिश करेंगे गेंद बास जल्दी से एक रं कंप्लीट किया इन दोनोंने जबदस्त क्या बढ़िया थ्रो थोड़ स्टम्स के उपर से निकल गई डैरेक भी हो सकता था शाट बढ़िया पर टाइमिंग अच्छी नहीं गैप ढूनना चाहते थे बल्ले बास लेकिन सीधा फिल्डर के पास खेल दिया तेज दौल लगाई और एक रं अपने खाते में चोड़ लिया बढ़िया थ्रो स्टम्स के बेहत करीब थी ये गेंद नजदी की मामला हो सकता था स्पिन गेंबास को लाया गया है कप्तान विकेट की तलाश में है अब राउंद विकेट से गेंबास ही करेंगे गेंबास बहतरीन शॉट बढ़िया ग्याप धून निकाला है बलेबास ने चार रंड रनो की गती को नियंतरंड में रखना होगा अंतिम ओवरों में शानदाद दाइंग क्या लपका है गेंबास को बहुती आद्भूत कैश पकड़ा है फील्डर ने बैट्समेंट बहुती मायूस डगाउट में वापिस जाते हुए ओवर दो विकेट बॉल डालने का फैसला है गेंबास का कमाल का शाट और यहां मिलेंगे पूरे छेरंग वावाव क्या टाइमिंग है इनके पास जैसे इने पहले से पता था कि गेंड कहां आने वाली है गैप में खेला और एक रंग चुरा लिया आकरमक फील्ड प्लेस्मेंट स्लिप्स लगाई है विकेट्स की तलाश में लग रहें गेंबास बढ़िया टाइमिंग और इनके प्लेस्मेंट का तो जवाब ही नहीं चार रं जोड लिए खाते में स्पिन गेंबास को वापिस लाया गया है अब राउंड विकेट्स से गेंबास ही करेंगे गेंबास गेंद हवा में गई है कमाल का कैच एक नामम्मकिन कैच को मुम्मकिन कर दिया है इस खिलाडी ने बड़ी सफलता पूरी ठीम उत्साहित होगी इस विकेट्स से मायूस होंगे बलेबास अपने आप से पविलियन का लंबा रस्ता तै करना पड़ेगा ओह हो हो ऐसे कैचेज खेल का स्थर और उंचा कर देते हैं कोशिश की भी तो मिदान के सबसे बड़े हिस्से में उस दिशा में पार पाना मुश्किल है बढ़िया शॉट लेकिन सीधा फील्डर के पास गई गेन ओवर दो विकेट बॉल डालने का फैसला है गेन बास का गैप में खेला और एक रंच चुरा लिया अब राउंड दो विकेट से गेन बास ही करेंगे गेन बास काफी अच्छा शॉट खेला है दो रन आसानी से मिल सकते हैं बड़ी आसानी से दो रन ले सकते हैं बड़िया टाइमेंग और इनके प्लेस्मेंड का तो जवाब भी नहीं चार रन जोड लिये खाते में अच्छा रूंड लिये खाते में। अब राउंड विकेट से गिन बाजी करेंगे गिन बाज बड़ी आत्रों स्टम्स के बेहत करीब थी ये गिन नजदी की मामला हो सकता था अद्भूट शाट छे रन मिलेंगे गिन सीधा बाउंडरी के पार मज़ा आता है इनकी बलेबाजी देखने में गिन की लंबाई को बहुत जल्दी भाप लिया इनोंने बड़िया शाट बड़िया प्लेस्मेंट स्कोर बोर्ड में कुछ और रन जोड़ने का मौका दर्शकों ने इस मैच में जान डाल दी है अपनी टीम का पूरी उर्जा के साथ सहयोग कर रहे हैं गैप में खेला और एक रन चुरा लिया ये स्टम्स के करीब से गई है बहुत बढ़िया थ्रो था फिल्डर का जबर्दस शाथ अरे जितनी तारीफ पर बल्लेबास की उतनी ही कम है क्या खूब खेला है संतुलन बढ़िया और स्ट्रोक जबर्दस्त मज़ा आता है इनको बैटिंग करता देख अब राउंड विकेट से गेन बाजी करेंगे गेन बाज बल्लेबास ने परफेक्ट चौका मारा है इस गेन बाज को जानदास चौक बल्लेबास का फॉर्म काफी अच्छा लग रहा है आज गैप में खिला और एक रंच चुरा लिया एक पल में गेन बल्ले पे और दूसरे पर गेन सीधा स्टैंड में दमदार शक्का उंदा स्ट्रोक बढ़िया टाइमिंग गेन सीधा सीमा रेखा के बाहर ओवर दो विकेट बॉल डालने का फैसला है गेन बास का अद्भूद शॉट छे रन मिलेंगे गेन सीधा बाउंडरी के पाहर मज़ा आता है इनकी बल्ले बाजी देखने में आत्मविश्वास से भरा हुआ था ये शॉट कड़क शॉट स्पिन गेन बाजी को खेलने के लिए मानो बादशाहत हासिल है बल्ले बास को शॉट बढ़िया पर टाइमिंग अच्छी नहीं जबदस्त क्या बढ़िया थ्रो थोड़ आसा स्टम्स के उपर से निकल गई डारेक्ट भी हो सकता था बल्ले से गेन का जबदस्ट संपर्ख और इसे छे में किया तबदील और यहाँ पे ये पहली पारी समाथ हुई चलिए इस पारी की शुरुआत करते हैं फील्डर्स अपनी जंगार ले चुके हैं दोनों सलामी बल्लेबाज मैदान में उतरते हुए तेज गेनबास को आकरमन में लाया गया है बल्लेबास पहली गेन खेलने के लिए पूरी तोना में लाया गया है तरह तैयार है गैप में खेला और एक रन चुरा लिया बढ़िया बैक अप तारीफ करनी होगी वहाँ फील्डर मौजूद नहीं होते हैं तो विपक्षी टीम को अत्रिक रन मिलते खेलने का प्रियास और मिस हुआ यकीनन बल्लेबास को मुश्किल समय दे रहे हैं ये गेंबास बल्ले का किनारा लगा पर बैक्समें बच गए बड़ी सफलता पूरी ठीम उत्साहित होगी इस विकेट से रन आउट मैच का रुख बदल देते हैं एक रन लेने में सफल हो गए दोनों ही खिलारी सीधी विकेट पे लगी है गेंग तेज तर्रीन गेंबाजी मायूस होंगे बलेबाज अपने आप से पविलियन का लंबा रस्ता तै करना पड़ेगा बढ़िया कप्तानी गेंबाज की गेंबाजी के नुसार बहुत बढ़िया सजाई है फील्ड उन्होंने इमका पसंदीदा शॉट है ये करक शॉट चार रन जब आपकी बैटिंग फॉर्म बढ़िया हो तो बलेबाजी कितनी आसान दिखती है बलेबाज बिल्कुल कमफर्टेबल नहीं दिखे इस गेंबाजी बढ़िया के इनबाजी बैट्स्मिन को सेट होने के लिए थोड़ा समय मिताना पड़ेगा पिछ पर नजाकत भरा स्टोक चतुराईल के साथ खेला बढ़िया चौका बलेबाज का फॉर्म काफी अच्छा लग रहा है आज उम्दा गेंबाजी बलेबाज को वो गेंच समझ ही नहीं आई बलेबाज जरूर पिछली गेंच भुलाकर अगली गेंच पे ध्यान लगाना चाहेंगे बढ़िया तरीके से खेला गया है ये शाट चार रन मिलेंगे बलेबाज आकरमक रूप में आ चुके हैं देखते हैं इस गेंच पे क्या होता है वक्त लिया इस शाट को मारने के लिए लेकिन गेंच को स्टैंड में पहुँचा दिया गुड शाट बैट्समन का आत्मिश्वास ये शाट से जरूर बढ़ेगा बल्ले का किनारा और बोल्ड मिल गई विगेट इसी की तलाश थी ये देखिए अपने पसंदीजा अंदाज में सफलता का चश्ट मना रहे हैं ये गेंबास बॉलर अच्छे रिदम में दिख रहे हैं क्या एक और सफलता दिला पाएंगे अपनी टीम को जितनी टाकत से मारा था इस शौट को इन्होंने निश्य तोर पे ये गेंच सीधा बाहर ही जाएगी वावाव क्या टाइमिंग है इनके पास जैसे इने पहले से पता था कि गेंच कहा आने वाली है यकीन तेज गेंबास को बहतर खेलता है ये बल्ले बास बड़ी आत्रो स्टम्स के बेहत करीब थी ये गेंच नजदी की मामला हो सकता था शाट बढ़िया पर टाइमिंग अच्छी नहीं ये देखिए गला थ्रो और कोई फिल्डर भी मौजूद नहीं बैक अप के लिए चार रनों का इजाफा बैटिंग टीम के लिए गैप में खेला और एक रन चुरा लिया बड़ी हा शाट चार रन जरूर मिलेंगे बल्लेबास को थोड़ी चतुराई के साथ अपने स्ट्रोक्स खेलने चाहिए अपने अनुभव का पूरा इस्तमाल कर रहे हैं गेनबास यहां स्पिनर पे भरोसा जताया है कप्तान ने अब देखते हैं कितने असरदार साबित होते हैं ये इन परस्थितियों में खूबसूरत शाट फील्डर के पास कोई मौका नहीं इस गेन को रोकने का इस बल्लेबास को तो विपक्षी प्रशंसक भी तालियों से सरा रहे हैं खुबसूरत कैच यकीनान इस से बेहतल स्टोक खेल सकते थे बल्लेबास बल्लेबास निराश पविलियन की तरफ वापिस लौटेंगे बहुत अनुशासन से गेंद करने के लिए जाने जाते हैं ये गेंदबास ओ शांदार गेंद भागे शाली रहे बल्लेबास बल्ले का किनारा नहीं लगा खुबसूरत गेंद मिल गई विकेट चतुराई से फसाया बल्लेबास को बड़ी सफलता पूरी ठीम उतसाहित होगी इस विकेट से बल्लेबास अपने आप से निराश जरूर होंगे अच्छी विकेट मिली है पिछली गेंद पे क्या एक और सफलता दिला पाएंगे अपनी टीम को गैप में खेला और एक रंच चुरा लिया एक रंच लेने में सफल हो गए दोनों ही खिलारी जबदस्त क्या बढ़िया थ्रो थोड़ आसा स्टम्स के उपर से निकल गई डारेक्ट भी हो सकता था स्पिन गेंबास को लाया गया है कप्तान विकेट की तलाश में है स्पिन गेंबाजी को खेलने के लिए मानो बाथशाहत हासल है बलेबास को बढ़िया गेंद बलेबास के पास कोई जवाब ही नहीं था गेंद का शाट बढ़िया पर टाइमिंग अच्छी नहीं ये स्टम्स के करीब से गई है बहुत बढ़िया थ्रोथा फिल्डर का यकीन तेज गेंबास को बहतर खेलता है ये बलेबास जबर्दस गेंबास ये बलेबास ठीक से कनेक नहीं कर पाए बैटस्पिन को सेट होने के लिए थोड़ा समय मिताना पड़ेगा पिछ पर आ गई बिकेट अद्भूद कैच ऐसे कैच इस पकड़ना अमूमन आसान नहीं होते बलेबास निराश पैविलियन की तरफ वापिस लोटेंगे बढ़िया कप्तानी गेनबास की गेनबाजी के नुसार बहुत बढ़िया सजाई है फील्ड उन्होंने आउट बिना खाता खोले ही गलती कर बैठे बलेबास निराश जरूर होंगे अपने आप से बैट्समेंट बहुत ही मायूस डगाउट में वापिस जाते हुए अच्छी विकेट मिली है पिछली गेनबास क्या एक और सफलता दिला पाएंगे अपनी टीम को हवाने गेनबास जबदस्त क्या बढ़िया थ्रो थोड़ आसा स्टम्स के उपर से निकल गई डारिक भी हो सकता था बल्ले से गेन का जबर्दस संपर्क और इसे च्छे में किया तबदील उमदा स्ट्रोक बढ़िया टाइमिंग गेन सीधा सीमा रेखा के बाहर लॉंग लेग पे फिल्डर तैनाथ है शायद शॉर्ट बॉल का प्रियास होगा और ये बढ़िया कैच एक मुश्किल कैच को किया असान बड़ी सफलता पूरी ठीम उतसाहित होगी इस बिकेट से खुश होगा गेन बाज पिछली गेन पर बड़ी सफलता हाथ लगी है गैप में खेला और एक रंच चुरा लिया दर्शकों ने इस मैच में जान डाल दी है अपनी टीम का पूरी उर्जा के साथ सहयोग कर रहे हैं आउट बिना खाता खोले ही गल्ती कर बैठे बल्लेबाज निराज जरूर होंगे अपने आप से मायूस होंगे बल्लेबाज अपने आप से पविलियन का लंबा रस्ता तै करना पड़ेगा अच्छी विकेट मिली है पिछली गेन पे क्या एक और सफलता दिला पाएंगे अपनी टीम को बल्लेबाज अपना संतुलंध हो बैठे हैं शानदार स्टंपिंग विकेट कीपर द्वारा शानदार जीत बहुत बढ़िया अंदास से पहले एक सम्मान जनक लक्ष दिया और फिर उसको डिफेंड किया लग्ष आचाचा बढ़िया अपना हिसे लिएट सेउनले पीर फिर तबावमन से किया यहां रहुन को सब्सक्रों सब्सक्रों कि में विए दे मिन विए विए वेता है और दिए झाल इता है।